Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस channel पर। तो दोस्तों आज हम लोग Macbeth से रिलेटेड एक लॉन्ग क्वेश्चन को देखेंगे और इसका मैं आंसर आपको बताऊंगा। लॉन्ग क्वेश्चन है, 500 वर्ड्स में आता है ये question. Write a note in the significance of the sleep walking scene in Macbeth. Okay, तो ये क्वेश्चन आता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Sleep Walking scene यानी जो लेडी Macbeth हैं वो सोते समय क्या-क्या बकती हैं, क्या-क्या प्रतिक्रियाएं देती हैं, उनका हाव भाव कैसा रहता है, क्या-क्या बोलती हैं सोते समय, उस सीन का वर्णन करना है हम लोग को, बताना है। ओके, क्योंकि लेडी Macbeth जब लेडी Macbeth और Macbeth मिल करके जब राजा डंकन की हत्या कर देते हैं तो उसके बाद लेडी Macbeth को एक बीमारी हो जाती है, नेमेसिस। नेमेसिस मतलब वो रात में जब उठती है तो नींद में ऐसे रहती है, मतलब नींद में रहती है और राजा डंकन के मर्डर की पूरी कहानी बताती रहती है अपने आप। नींद में रहती है और नींद में उठ जाएगी जो लेडी Macbeth रहती है, और बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और सब कुछ बताती है कि कैसे हम लोगों ने मारा Macbeth को, पूरा जो उसने उपाय बताया था डंकन को मारने का, उन सारी बातों का वर्णन वो स्वयं ही करती है। ओके, तो write a note in the significance of the sleep walking scene in Macbeth. तो उसी सीन को हम लोग को यहाँ पर बताना है कि वो क्या-क्या बातें करती है सोते समय, यानी नींद में, निद्रा में उसको एक प्रकार की बीमारी हो जाती है, वही चीज़ हम लोग को यहाँ पे लिखना है। तो चलिए देखते हैं कि उसकी दशा कैसी है जब वो राजा डंकन की हत्या कर देते हैं लेडी Macbeth और Macbeth मिल करके, तो लेडी Macbeth की दशा कैसी है, हाव भाव उसका एक्सप्रेशन कैसा है। देखिए मैं थोड़ा सा तेज़ पढ़ाने की कोशिश करूँगा, हिंदी इसकी बताऊँगा। तो जो जो हेडिंग मैंने डाली है ऐसे ही सेम आपको एग्जाम में लिखना है। तो पहली हेडिंग आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, थोड़ा सा आपको परिचय देना है कि ये जो Sleep Walking scene है ये किस एक्ट में, किस सीन में घटित होता है। ओके, तो मैं पढ़ता हूँ और बहुत तेज़ पढ़ूँगा, आप समझिए। The sleep walking scene takes place in the opening scene of the final act. ये जो Sleep Walking scene है ये फाइनल एक्ट के ओपनिंग सीन में घटित होता है, यानी कि फाइनल एक्ट, आखिरी एक्ट के पहले सीन में ये घटना घटित होती है, ये जो Sleep Walking scene है। Macbeth had managed to get the son and wife of Macduff killed. Macbeth ने मैकडफ के सन और वाइफ को, यानी कि उसके बेटे और उसकी पत्नी को मरवा दिया है। Macduff who had flown to Ireland, और Macbeth, Macduff कहाँ भाग गया है? आयरलैंड। यानी कि जब Macduff आयरलैंड भाग जाता है, Macduff अलग है Macbeth अलग, सुनिए ध्यान से। जब Macduff आयरलैंड भाग जाता है तो Macbeth और उसकी जो पत्नी थी लेडी Macbeth, दोनों मिल करके Macduff के पत्नी और बेटे को मरवा देते हैं। लेडी Macbeth वॉज एलोन, अब लेडी Macbeth अकेली रहती है जब she was repenting for her, her misdeeds, तो अपने बुरे कर्मों पर वो पछताती है। रिपेंटिंग का मतलब पछताना, फॉर हर मिसडीड्स का मतलब अपने बुरे कर्मों पर। In this scene the game of nemesis has started, इस सीन में नेमेसिस का गेम जो है वो शुरू हो जाता है, यानी जो वो बोलती रहती है, बकती रहती है सोते समय, उसका जो गेम है वो शुरू हो जाता है। The the retribution has begin, और जो सज़ा है, दंड है, वो भी शुरू हो जाता है, यानी जो लेडी Macbeth को उसके कर्मों की सज़ा मिलनी है वो मिलना शुरू हो जाता है। रिट्रीब्यूशन मीन्स सज़ा या दंड। Lady Macbeth suffers badly, lady Macbeth को बहुत ज़्यादा कष्ट होता है, बहुत ज़्यादा परेशानी आती है। हर क्रिमिनलिटी इज़ अबनॉर्मल, उसका जो अपराध है बहुत ही असामान्य है, एक प्रकार से बहुत ही क्रूर काम किया है। So her sufferings are so abnormal, इस, इसलिए उसका जो दंड है, सफरिंग का मतलब उसकी जो परेशानी है, प्रॉब्लम है, वो भी बहुत एबनॉर्मल मतलब बहुत असामान्य है, क्योंकि उसने बहुत असाधारण काम किया है, मतलब बहुत घिनौना काम किया है, इसलिए उसका दंड भी बहुत घिनौना है। She suffers both inwardly and outwardly, यानी कि वो अंदर से, आंतरिक रूप से और बाह्य रूप से, दोनों रूप से वो कष्ट झेलती है, बहुत ज़्यादा उसको परेशानी होती है, यानी मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से। इनवर्डली का मतलब अंदर से, यानी मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा परेशान है, एंड आउटवर्डली और बाहरी रूप से भी, फिजिकली रूप से बहुत ज़्यादा वो परेशान है। ओके, तो ये आपको इंट्रोडक्शन में लिखना है इतना। अब चलिए देखते हैं हम लोग नेक्स्ट हेडिंग। तो दूसरी हेडिंग आपको लिखना है inwardly, sorry inward suffering of lady Macbeth, यानी जो उसकी आंतरिक परेशानी है, प्रॉब्लम्स है, उसको लिखना है। इनवर्ड मतलब आंतरिक, सफरिंग का मतलब उसकी जो परेशानी, कष्ट है, of lady Macbeth, lady Macbeth की आंतरिक कष्ट या आंतरिक परेशानी। The inward sufferings of Lady Macbeth are visible from her expressions and disappointment and frustration in the previous scene, यानी कि जो उसका आंतरिक कष्ट है, प्रॉब्लम है, वो आप लेडी Macbeth के एक्सप्रेशन से देख सकते हैं, उसके निराशा और उसके फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन मतलब उसका हताशा, यानी वो जो हताश थी, डिसअपॉइंटमेंट मतलब निराश, तो जो उसकी निराशा थी, उसकी हताशा थी, उसके एक्सप्रेशन से आप उसके इनवर्ड सफरिंग को देख सकते हैं, यानी उसकी जो आंतरिक दुर्दशा है उसको देख सकते हैं। किसके द्वारा? भाई जब आप मर्डर कर देंगे तो आप हमेशा हताश रहेंगे, निराश रहेंगे, एक डर बना रहेगा, तो वो एक्सप्रेशन आपके चेहरे पर झलकेगा और फिर आदमी पता, आदमी को पता चल जाएगा कि मर्डर आप ही ने किया है। तो वही चीज़ जो लेडी Macbeth के अंदर डिसअपॉइंटमेंट थी, फ्रस्ट्रेशन थी, उसका एक्सप्रेशन उसके चेहरे पर नज़र आ रहा था। विजिबल का मतलब दिख रहा था, और यही उसके इनवर्ड सफरिंग थे। Her sufferings are outwardly expressed in the scene, in the sleep walking scene. और उसका जो सफरिंग है वो बाह्य रूप से दिख रहा था, यानी जो अंदर की उसकी जो सफरिंग थी, प्रॉब्लम्स थी, वो बाह्य रूप से दिख रहा था, यानी कि उसके चेहरे पर आप देख सकते थे। ओके, मैं थोड़ा सा तेज़ पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इसमें कुछ है नहीं, बहुत इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है। बहुत कुछ था लेकिन मैंने थोड़ा काट पीट दिया है इसको, क्योंकि 500 वर्ड्स में आपको लिखना है, बहुत बड़ा नहीं लिखना है। Outward sufferings of lady Macbeth, यानी कि बाहरी जो उसकी प्रॉब्लम्स थी उसके बारे में थोड़ा सा लिख देना है। Lady Macbeth leaves her bed, वो अपना बेड छोड़ देती है, यानी वो जब, अ, राजा डंकन के बाद, सॉरी राजा डंकन की मृत्यु के बाद जब वो प्रॉब्लम्स को सफ़र करती है तो क्या-क्या करती है। Lady Macbeth leaves her bed, वो अपना बेड छोड़ देती है, बेड से उठती है। ये पर डे उसका काम हो गया था, रात में बेड को छोड़ देती थी। She rises from her bed, bed से उठती है। She throws her night gown upon her body, अपने शरीर पर अपना जो, अ, कपड़ा है वो पहनती है। नाइट गाउन मतलब रात का कपड़ा जो पहना जाता है उसको पहनती है। She brings out paper from her almirah, और अलमारी से एक पेपर निकालती है। शी फोल्ड इट्स, इसको मोड़ती है। राइट्स अपॉन इट, इस पर कुछ लिखती है। एंड सील इट, और इसको फिर बंद कर देती है कागज़ को। She returns to her bed, फिर वो अपने बेड पर जाती है। And performs all her part in the state of perfect sleep, फिर वो एक अच्छी नींद लेती है। The doctor and the maid servant are eye witness to the whole affair. जो डॉक्टर और उसकी नौकरानी, यानी लेडी Macbeth की जो नौकरानी थी, मेड सर्वेंट का मतलब नौकरानी थी, और डॉक्टर आर आई विटनेस, ये साक्षी हैं, साक्षी मतलब सबूत हैं, टू द होल अफेयर, पूरे मैटर का, यानी जो पूरा मामला था ये दोनों समझ जाते हैं, ये साक्षी है मतलब सबूत हैं। मतलब जब ये, चूँकि जो उसकी नौकरानी थी वो लेडी Macbeth के पास ही रहती थी हमेशा, और डॉक्टर इसके इलाज के लिए जाता था, तो जब डॉक्टर और उसकी जो मेड सर्वेंट थी, इन दोनों ने जब देखा इसकी हालत को लेडी Macbeth के, तो समझ गए, वो एकदम साक्षी हो गए, आँखों से उन्होंने देख लिया कि लगता है मर्डर इन्होंने ही किया है, लगता है क्या, एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर हो गए डॉक्टर और उसके मेड सर्वेंट कि ये जो मर्डर किंग डंकन का हुआ है ये लेडी Macbeth ने ही किया है। ओके, तो वो लोग आई विटनेस थे, मतलब साक्षी थे पूरे अफेयर के, इस पूरे मामले के। The doctor had never seen such a slub, slubbery agitation of any her patient. Doctor ने अपने किसी भी मरीज़ को कभी इस हालत में, इतनी बुरी हालत में नहीं देखा है, किसी भी अपने पेशेंट की इतनी दुर्दशा बेकार नहीं देखी है। ओके, तो ये दोनों चीज़ें आपको लिखना है। अब चलिए देखते हैं, अब, अब जो है वो स्टोरी पूरी लिखनी है। तो ये तीन हेडिंग है। अब जो है सबसे बड़ी हेडिंग आपको लिखनी है, चौथी heading, her statement during the sleep walking. Sleep मतलब सोते हुए, वॉकिंग का मतलब चल रही है, यानी जब वो सोते हुए चलती है, यानी निद्रा में चलती है, तो वो क्या-क्या बकती है, क्या-क्या स्टेटमेंट उसके कथन उसके मुंह से निकलते हैं। ओके, तो ये पूरी कहानी है इसमें, ये देखिए। और द डॉक्टर्स रिएक्शन, यानी डॉक्टर का जो रिएक्शन होता है, बस इतना लिख देना है आपको, बहुत ही इजी लैंग्वेज में। देखिए, Lady Macbeth looks to her hand in which she still finds the spot of Duncan's blood. Lady Macbeth अपने हाथों को देखती है जिसमें उसको अभी भी लगता है कि ब्लड लगा हुआ है, खून लगा हुआ है राजा डंकन का। यानी राजा डंकन का चूँकि इसने खून किया था, इसलिए ये बार-बार अपने हाथों को रोज़ देखती है और इसको ऐसा महसूस होता, होता है कि डंकन का खून अभी भी इसके हाथों में लगा हुआ है। She wants these spots, spots का मतलब धब्बा, she wants these spots to disappear from her husband, sorry from her hand. वो चाहती है कि इसका जो ये खून का धब्बा है ये इसके हाथ से डिसअपियर हो जाए, मतलब गायब हो जाए, मिट जाए। Okay, she again refers to the time of Duncan's murder. फिर वो नींद में चलते हुए, अ, डंकन्स के मर्डर का समय का उल्लेख करती है, मतलब बकती है समय की कब वो समय था, हमने कब मारा था उसको, ये सब बकती है। She against, she again refers to the time of Duncan's murder, यानी कि पुनः वो डंकन के हत्या का समय का वर्णन करती है, बताती है। By the clock it is two, यानी दो बज रहे थे, ऐसे वो बोलती है, दो बज रहे हैं। It is the most opportune time for the murder, murder करने का बहुत ही अच्छा समय है। But Macbeth is making unnecessary delay, लेकिन Macbeth व्यर्थ ही देर कर रहा है। Hell is back, sorry hell is black, नरक काला है यानी अंधकारमय हो गया है। ये सब जब मर्डर करने जाते हैं लोग तो लेडी Macbeth ये सब बोलती है, तो वही अब दोबारा ही बोल रही है, एकदम पागल हो गई ना। हेल इज़ ब्लैक, नर्क जो है अंधकारमय हो गया है। Lady Macbeth again refers to the banquet scene, फिर ये बैंकेट सीन का उल्लेख करती है लेडी Macbeth, यानी बैंकेट सीन जब वो भोजन कर रहे होते हैं सभी लोग, तो उसमें Macbeth को राजा डंकन का भूत दिखता है, तो उसको समझाती है लेडी Macbeth कि कोई भूत वूत नहीं होता है, तुम फालतू क्यों डरे हो। तो उस सीन का भी वर्णन करती है। Macbeth is looking to the ghost of Banquo, Macbeth को बैंको का घोस्ट यानी भूत दिखता है। He is feeling absolutely nervous, वो बहुत ज़्यादा परेशान महसूस कर रहा था, नर्वस महसूस कर रहा था, मतलब परेशानी उसको हो रही थी। Lady Macbeth says that it is very shameful, Lady Macbeth कहती है कि बहुत ही शर्मनाक बात है, दैट ए वैलिएंट सोल्जर, कि एक बहादुर सैनिक लाइक Macbeth, Macbeth की तरह, Macbeth की तरह यानी Macbeth जैसा एक बहादुर सैनिक शुड एक्ट सो पुअरली, यहाँ पर पुअरली होगा, इतना बेकार काम कर रहा है, मतलब डर रहा है भूत से जो कि है ही नहीं, यहाँ पुअरली होगा, ओके, पी नहीं है तो पी लगा लीजिए। And should be afraid of the unreal ghost, और अवास्तविक भूत से डर रहा है, यानी कि जो भूत होता ही नहीं उससे डर रहा है। तो लेडी Macbeth क्या कहती है, जब Macbeth डर जाता है बैंकों के भूत से खाने के समय डाइनिंग टेबल पर, तो लेडी Macbeth कहती है कि Macbeth जैसा वीर बहादुर सैनिक व्यर्थ काम कर रहा है, बहुत बेकार काम कर रहा है, पुअरली काम कर रहा है, और अनरियल घोस्ट से डर रहा है, यानी कि जो भूत होता ही नहीं उससे डर रहा है। Lady Macbeth refers to the ill fated night before Duncan's murder, फिर उस बेकार यानी कि इल बुरी रात का भी वर्णन करती है जब इन्होंने, अ, डंकन का मर्डर किया था, तो लेडी Macbeth उस रात का भी वर्णन करती है, यानी बार बार उसी का वर्णन करती है। She tells her husband that he should not fear to murder the king, वो अपने हस्बैंड को बताती है कि राजा डंकन का मर्डर करते समय डरना नहीं चाहिए, because nobody would know about the murder of Duncan, क्योंकि राजा डंकन के मर्डर के बारे में कोई नहीं जान पाएगा। Nobody know, nobody would know मतलब कोई नहीं जान पाएगा। About the murder of Duncan, Duncan के मर्डर के बारे में कहते हैं कि मार दो, कोई नहीं जान पाएगा। There would be none to demand any explanation from them, तुमसे कोई एक्सप्लेनेशन नहीं पूछा जाएगा। डिमांड का मतलब पूछना, एक्सप्लेनेशन का मतलब वर्णन, यानी तुमसे कोई कुछ नहीं पूछेगा कि कैसे राजा मरे कैसे नहीं मरे, तुमसे कोई नहीं पूछेगा, मार दो। When she went into her chamber, जब वो अपने कमरे में जाती है, शी सॉ ब्लीडिंग डंकन, तो देखती है कि राजा डंकन के शरीर से ब्लीडिंग हो रहा है, यानी खून बह रहा है। शी एक्सप्रेसेस हर सरप्राइज, यहाँ पर हर होगा, जहाँ B R B E R लिखा है वहाँ एच ई आर होगा, okay. She expresses her surprise, वो अपना आश्चर्य व्यक्त करती है, that the old king should have so much blood in his body, कि जो पुराने राजा हैं यानी किंग डंकन है उनके शरीर में इतना खून है, आश्चर्य व्यक्त करती है lady Macbeth. Lady Macbeth again refers to the murder of Macduff's wife, फिर ये मैकडफ के वाइफ की जो मर्डर की थी उसका भी जिक्र करती है लेडी Macbeth, यानी कैसे उसका मर्डर किया था मैकडफ के वाइफ का और उसके सन का, ये सब कुछ वो बोलती है उसी निद्रा में। She wants to know the Whereabout of the noble wife of Macduff, Macduff की जो वाइफ थी उसके बारे में सब कुछ वो जानना चाहती थी। The then of five, जो कि कहाँ का then था? फाइव का, यानी Macbeth कहाँ का then था? फाइव। फाइव एक स्थान का नाम है जहाँ पर मेरे ख्याल से युद्ध हो रहा था। ओके, तो वहाँ का जो then था वो Macbeth था, और उसी के बेटे को और पत्नी को लेडी Macbeth ने और Macbeth ने मिलकर मारा था। तो लेडी, लेडी Macbeth उसका भी जिक्र करती है। फिर ये लास्ट हेडिंग थोड़ा सा आपको लिख देना, डॉक्टर्स रिएक्शन। डॉक्टर क्या रिएक्शन देता है उसकी इस बीमारी पर। Doctor who hears the word to the words of Lady Macbeth says that the disease is abnormal and he can not cure such a disease. Doctor कहता है जब लेडी Macbeth के शब्दों को सुनता है, उसकी पूरी स्टेटमेंट को सुनता है, यानी कि रात में देखता है कि ये रात में उठ करके पूरा मर्डर का सीन पूरा वर्णन कर देती है, बता देती है अपने आप, तो देखता है और कहता है डिसीज़ इज़ अबनॉर्मल, ये जो बीमारी है, ये जो बीमारी है ये एबनॉर्मल है, मतलब बहुत असाधारण है, असामान्य है, बहुत बुरी बीमारी है। And he can not cure such a disease, और वो ऐसी बीमारी को ठीक नहीं कर सकता। It is only God who can save her, अब सिर्फ ईश्वर ही है जो उसे बता-, बचा सकता है। The doctors is surprised that the noble lady could do so much of crimes. Doctor भी आश्चर्यचकित है कि जो लेडी है, यानी जो लेडी Macbeth है, वो इतना घिनौना, यानी इतनी, इतना बेकार क्राइम कर, कर सकती है, इतना जघन्य अपराध कर सकती है। He demands blessing from God. Doctor God से आशीर्वाद मांगता है, मतलब लेडी के लिए, लेडी Macbeth के लिए, कि हे गॉड लेडी Macbeth की रक्षा करना। मतलब वो कहता है कि मैं नहीं ठीक कर सकता। तो ये क्वेश्चन था, मैंने थोड़ा तेज़ पढ़ाया क्योंकि इसमें कुछ था नहीं, बट ऐसे ही बताना था, तो मैंने आपको बता दिया। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।